नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे एक और शानदार वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम आपको ब्यूटीफुल और बोल्ड एक्ट्रेस Shobhita Rana के जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें बताएंगे जो शायद आप नहीं जानते। दोस्तों, अगर आप Shobhita Rana के फैन हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों मैं इसी तरह की इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर आपके लिए लाती रहती हूँ। तो आइए ज्यादा समय ना लगाते हुए वीडियो की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, बॉलीवुड फिल्म गोलू और पप्पू में काम करके नाम कमाने वाली अभिनेत्री Shobhita Rana आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है। ये सोशल मीडिया पर हमेशा एक्टिव रहती हैं और आए दिन अपनी बोल्ड तस्वीरें शेयर करके इंटरनेट पर तहलका मचा देती हैं। तो आइए जानते हैं इनके बारे में। दोस्तों, Shobhita Rana का जन्म 16 जून 1990 को चंडीगढ़ में हुआ था। इनकी उम्र 2021 के अनुसार 31 वर्ष है। इनकी लंबाई 5 फीट 6 इंच है और वजन लगभग 60 किलोग्राम। इनकी काली आंखें और काले बाल हैं। यह बहुत ही हॉट और सुंदर दिखती हैं और साथ ही इनकी स्किन भी बहुत ही खूबसूरत और ग्लोइंग है। इनका जन्म एक मध्यम वर्गीय हिंदू राजपूत परिवार में हुआ था। इनके पिता एक व्यायाम और कराधान अधिकारी हैं। राणा ने अपनी प्राथमिक शिक्षा little flower convent school Panchkula Haryana से और माध्यमिक शिक्षा K B D A V senior secondary public school से पूरी की है। इन्होंने I N I F D Chandigarh से फैशन डिजाइनिंग में ग्रेजुएशन किया। Shobhita Rana के सोशल मीडिया पर बड़ी संख्या में फॉलोअर्स हैं। आज की डेट में शोभिता के youtube channel पर एक दशमलव चौदह हजार सब्सक्राइबर से अधिक और इंस्टाग्राम पर एक दशमलव छह मिलियन फॉलोअर्स और हैं। Shobhita Rana का नेटवर्थ। दोस्तों, Shobhita Rana सबसे लोकप्रिय मूवी एक्ट्रेस में सूचीबद्ध हैं। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इनकी कुल संपत्ति लगभग डेढ़ मिलियन डॉलर है। दोस्तों, आपको बता दें, अमित पाराशर की इश्क ब्रांडी में बिन्नू ढिल्लों के साथ रोमांस करने वाली ऑन स्क्रीन चरित्र Shobhita Rana वर्तमान में अपना प्यार तरुण अग्रवाल से शादी कर चुकी हैं। दोनों 5 साल तक रिलेशनशिप में रहे और आखिरकार 8 मार्च 2018 को चंडीगढ़ में शादी करने का फैसला किया। बात करें Shobhita Rana के करियर की तो दोस्तों, अपनी स्नातक की पढ़ाई पूरी करने के दौरान राणा मॉडलिंग में अपना ऑडिशन देने के लिए मुंबई आ गईं और कुछ टेलीविजन विज्ञापनों में काम किया। इन्होंने 2014 में इश्क ब्रांडी पंजाबी फिल्म से शुरुआत की और बाद में कुछ अन्य फिल्मों जैसे राजा मीरू केका, राम राज्य, छाया आदि में भी काम किया। दोस्तों, Shobhita Rana ने भारत में प्रसिद्ध ब्रांडों जैसे Colgate, Femina, Ching's food, Reliance Trends, Nutrilite bar, 109 degree Fahrenheit, Godrej आदि के लिए मॉडलिंग की है।
इन्होंने पहली बार रुपेश राय द्वारा निर्मित ना हीरो ना सुत्ता नामक एक वीडियो गीत में एक अभिनेत्री के रूप में काम किया। तो दोस्तों, ये थी खूबसूरत and hot actress Shobhita Rana की लाइफ से जुड़ी कुछ खास बातें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप हमारे YouTube channel top 10 indian को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में पास में बने बेल आइकॉन बटन को ऑन ज़रूर कर लेना ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले। तो दोस्तों, वीडियो को यहीं एंड करते हैं, फिर मिलेंगे एक और नए वीडियो नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।